और इस वक्त हमारे साथ एक कॉलर जुड़ गई है कोमल जी ने हमें कॉल किया है पंजाब से कोमल जी क्या सवाल आप करना चाहती है नमस्कार मैं नमस्कार जी मैं मुझे दॉक्तर ने पी-सी होएं डिक्रेयर किया है जी उस वज़े से से काफी एक नहीं है हेर ग्रोप ऑन्वांडिड हेर जोगे हैं जी फिर में बहुत सारे सिर में डैंडर काफी रहते हैं पूरे साल रहते हैं हेर फोल प्रॉब्लम रहती है उसके बारे में पूछना ह हाँ देखिए खुब ख्यार लखा करिए अपना और एक दवा एक रो मेटेरियल मैं आपको बताता हूँ अगर आपको वो मिल जाए असली तो वो खरीद ले सफेद गॉन्द मॉरिंगा है सफेद इसलिए कह रहा हूं कि इसमें लाल भी मिलता है वो नकली होता है तो गॉन् आपको मिल जाए तो आधा गिराम रोजाना पानी मिला कर आप पिलिया करिए आपकी यह समस्या ठीक होना मुम्किन है राहुल जी ने हमें कॉल किया है दिली से उनसे बातचीत करते हैं राहुल जी किस तरह की परिशानी है आपके साथ पूचिए अपना सवाल अपना सभा आई टुए नहीं बड़ती हैं बिल्कुल क्या करें हकीम साब बहुत परिशान है राहुल हाँ देखिए जो भी बच्चे और बच्चियां अपने ग्रोथ की उमर में एक उमर होती ग्रोथ की देखिए लड़कियां 18 साल तक लंबी हो सकती हैं और लड़के 22 साल तक अब आप मैं अभी शायद गुंजाश हो इससे पहले फोन करते हैं तो बहुत फाइदा होता लिकिन अभी कोशिश कर सकते हैं अब एक नारियल पानी रोस खरीदें और उसमें गौन मौरिंगा खरीदें सफेद वाला लाल वाला नहीं लाल तो बहुत मिलता है नकली होता है ग अगर गुंजाश बाकी है तो आपको काम्याभी बिल सकती है आपकी लंबाई बढ़ सकती है आपकी ग्रोथ हो सकती है और इस वक्त बन्नु जी ने हमें कॉल किया है उनसे बातचीत करते हैं बन्नु जी स्वावत है कारिक्रम में आपका हकीम साब आपको सुन पा रहे हैं अपना सवाल कीजिए बन्नु जी आप हमें सुन पा रहे है हाँ मैडम अपना सवाल कीजिए आपकी मम्मी को लखवा हो गया है जी अभी क्या हालत है उनकी और कितने दिन हो गए हालत मतलब लखवे में क्या हालत है कुछ फाइदा हुआ है थोड़ा बहुत चलता है अथ पेर हाँ यह मनद लखड़ी लेके मनद ना भी लखवे ले जाते हैं वो दिल जर्में तिल परते हैं ठीक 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 है चाह देखिए दवा एक है और उसके फाइदे अनेक है शुगर भी है उनको और देखिए जैतून का सिर्का आता है जैतून का सिर्का यह ती चमच रोजाना पानी मिलाके रात को पिलाया करें उनको और डाइपटिस की दवा भी चलना देए यह डाइपटिस को भी इस्तिर रखेगा और वो ब्लॉकिज जिसकी वज़े से लखवा होता है दिमाग में ब्लॉकिज हो जाता है चर्बी कहीं फंस जाती है खून क दिया करें एक बार या दो बार काफी दिन तक लेना होगा आपकी डाइपटिस भी कंट्रोल रहना मुम्किन है और लखवे का भी फायदा मुम्किन है एक और दर्शक हमारे साथ जोड़ गई है दयावती जी ने हमें कॉल किया है राजधानी दिली से दयावती जी क्या सव क्यों मर है और थाइरेड है नके फूलती है और मुह बहुत सोच जना रहा है और शक्ती बहुत दोड़ी होगी और पेट बड़ा थल थल हो गया ठीक है और बताईए दूसरा थावा दूसरा यह है जी मेरे मिस्टर है मैंने यह जत उनका शिरका भी मंगाया है वो पिच्च ओड़ी अखाने से न 10 दिन में बड़ा आराम होया है मेरे गर्दन में बहुत दरत था तो अराम हो गया बहुत आपने एक बार एक्सासाज बताई थी मैं देखती हूं तो मैं वो करती हूं उस्से मुझे बड़ा पायता होया है और मेरे मिस्टर राथ को यह लेते हैं गों भी बताता हूँ उसमें फाइदा होता है लेकिन असली मिलना चाहिए आपने असली लिया और दुश्वारी से मिला होगा और देखे आपको एक हफ़ते में काफी फाइदा हो गया और कभी कभी कोई शिकायत भी करता है तो वो नकली कौन अगर ले लेते तो शिकायत कजमेदा मैंनी। मैं कहता हूँ असली लेना है। और आदा दा गिराम से जाधा नहीं खाना है। और ये असली चीज़े मिलती बड़ी मुश्किल से है। हम से आपको शिकाइत होती है को हम真的 आपको नहीं दे पाते हैं। दरसल हमारे पास इतने और में परशान हो जाते किसी को मना भी नहीं कर सकते तो हम थोड़ा होल्ड करा लेते तो एक तो यह कि आप बहुत पुबारक और बहुत शुक्रिया कि आपने फीडबेक हमें दिया हमें बड़ा होसला मिलता इस बास से और यह बच्चा जो है आपका उसका सवाल है आपका तो देखिए यह बच्चे का थारेट भी जा सकता है और एक बड़ा अच्छा नस्खा जो मैंने अपनी जिंदगी में देखा जितने नस्खे में जानता हूं उनमें अच्छे नस्खों में धनिया तीन सो ग्राम धनिया जो दाना होता है तीन सो ग्राम धनिया अकली होता है इसको आप पौडर बनाएं और एक चमश सुबा एक चमश खाएं सबसे पहले उसका थाइराइट जाएगा और गोली भी खाएं जो डॉक्टर देता है और हर बहीने डॉक्टर उनकी गोली की पोटेंसी कम करेगा और बहुत जल्दी थाइराइट चल जाएगा जो पेट हो गया एक दम थल थल और सीना बहुत चोड़ा हो गया और वजन बहुत जादा हो गया थाइराइट कंटोर हो के कम होगा और खाने पीने की कमी करें एक घंटा पैदल चले धूप में गरब पानी रोज पी पांच बार कम असकम तो इस बच्चे का भी ठीक होना को बंते हुनकी समस्या क्या है कफील साब पूछी अपना सवाल द्फर नमस्कार अधावर्श काफील साब तो आप प्र etaभी सब्सक्राइब लेसकते हैं तो अच्छा ऐलो जी जी नहीं ले सकते हैं एक टाइम लिजे इससे बहुत सारे फायद्धे होते हैं यह पेट की समस ओजया और डािवटीज नहीं होने अगर नहीं है तो प्र होने नहीं डेता अगर वो। जो यह चाहते हमें डाइवटीज ना हो उन्हें कभी-कभी इसका जरूर लेना चाहिए ये अगर लिया जाए तो डाइवटीज मुक्त भारत हो सकता भरत हो तो जो रोगी नहीं वो भी ले सकते हैं, इसके लेने वालों को डायपटीज कभी नहीं होती, ऐसा मेरा तजरवा है, और कोई भी निरोगी भी इसको ले सकते हैं, आप भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैंने इससे अच्छा सिरका अपने अनुभाव में कहीं नहीं देखा, और एक क्या बताए डॉक्टर ने आपको क्यों होता है दर्टर ने कुछ बीजन नहीं करवा लिए पर रीजन कुछ भी पगड़ में लिया आता है अच्छा एज कितनी है आपकी योगे साब ओटी एट अच्छा देखिए बहुत तकलीफ आपने उठा ली एक मैं एक्सरसाइज बताता हूं और एक दवा भी बताता हूं देखिए एक्सरसाइज गौर से देखें मेरी के ऐसे सीधा बैठें और ये कान आपके मौड़े से मौ मौड़ा वही रहे कुछ लोग ना ऐसे मौड़ा उठाके कान इससे मिला रहते हैं ऐसा नहीं ऐसा हमें दो तीन मिनट रोजाना करना है ठीक है और पिसे फूप जोर से मौड़ें यहां तक मौड़ें और यहीं देखें ये भी दो तीन मिनट करना है ये तो आज से करेंगे तो दस दिन वाद आपको बड़ा अच्छा अनुभा होगा और दर्द में कमी जरूर आती है और एक खुराक आप रोजाना लें जो मैं आपको बता रहा हूँ कैपसुल टी केर, टी फॉर टाइगर रोजाना लिया करें बस एक खुराक खाने के पश्चात, पानी से या बगएर चर्बी के दूस से या गाजर के जूस से आपको लेना शुरू करें, आपको फाइदा होना मुम्किन है और इस वक्त मध्य प्रदेश से एक और दर्शक हमारे साथ जुड़े है हलो हलो मैं नमस्कार जी, नाम बताएं रियर्बंगे लोडी हां जी रियर्बंगे लोडी जी, सवाल क्या है आपका जी में राइट साइट के अंड़कोश में सूजन है इसका है जी सूजन है का है राइट साइट के अंड़कोश में सूजन है इनके ठीक अच्छा देखिए एक तो आप यह तो लंगोट बांदा करें प्राइन टाइम में तो हम लोग लंगोट बांदते थे अब उसकी जगा इसकिन टाइट नेकर आगया वो पहना करें और खशखाश लें खशखाश लें आप सो गिराम और दो सो गिराम आप लें अलसी खशखाश सो गिराम दो सो गिराम अलसी और सो या दो सो गिराम गौन मौरिंगा सफेद इसका पौडर बनाएं और हुब बारिक पौडर बनाएं सबको रो मेटरी ठीलें और एक चमच सुबा रोजाना गरम पानी के साथ लिया करें कि इस्किन टायच नकर पेने या लंगोट बाड़ियो अपनी समझे है तो सर्च कर ले लंगोट क्या होती है सबसे से थे से फ लंगोट होती है अब लोगों न prospective बनकर दिया नेकर पेनने लगे तो उसटी जहां इसके टायट नेकर और वजन उठाने का परेश किया करें तो आपको फाइदा मुंकिन है उत्तर प्रदेश से शीला जी भी इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौझूद है शीला जी आपकी समस्या क्या है पूछी अपना सवाल जी नमस्कार जी नमस्कार आपको कोई प्राब्लम है दर्द की मेरे ना अधीन साथ गुटने के नीचे जो पिंडली होती है ना वो सूझ गही थी तिर उसमें दर्द हो रहा था मैं दो मिनट भी नहीं खड़ने सकती थी जब से मैंने आपकी ये अल्सी और जो आपने गांट हो वाली दवाई बेलाई थी वो बनाटे मैंने खाई और कई जनों को मैंने दी लिए और सबसे ना मेरा पैर तो मैं ऐसा है ठीक चल जाए हूँ जड़र पैर उठा के चलती हूँ और वैसे जड़र नहीं है पैर उठा के चलना पड़ता है मुझे थीक है थीक है हाँ तो वो जो नुसका है आपका उसमें गौन भी मिला सकते हैं गौन फाइदा हो गया लेकिन अगर कुछ गौन गौन भी मिला सकते हैं गौन इतना मिलाएं कि आदा गिराम एक वक्त में आपके पेट में पहुंचे यह अकेला भी यूज़ कर सकते हैं और जो नुसका आपके साथ है उसमें भी मिला सकते हैं जो नुसका आप मिलाएंगे तो उ पर आग जाने चाहिए उन दवाओं के साथ तो आप मंगा सकते हैं काला गौन और बहुत अच्छा लगा आप आप जैसी महिला हैं मेरे साथ लाकों जुली हुई हैं जो रेजिटर बनाती हैं लिखती हैं पहले खुद आदमाती हैं पिर दूसरों की सेवा करती हैं फिरी में दोएज देती हैं दूसरों को पूरे खांदान में उनका नाम होता है और मेरे नस्वे उनको पहुंचते हैं और मुझे इत्मिनान होता है कि अगर लगकी सबको तो जाना है है अपने भगवान के पास अब मेरे बाद मेरे नस्वे आप जैसी महिला नहीं जो हमँड़ी माज की तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात थे कि आप जैसी लाकों मही लाएं मेरे साथ जुरी हुई है और आप ऐसे ही सेवा करती रही है और भगवान सब को देख रहा है मुझे भी और आपको भी इसका जरूर पूल मिलेगा आपको भी और मुझे भी तो ये काम इल्म क काम है सेवा का काम है जितना पहलाएंगे इतना ही भगवान खुश होगा और वो खुश होगा जो दूआ देगा आपको उस सीदा आसमान पर जाकर काम करेगी आपके घर में बहुत खेर बहुत सुरक्षा रहेगी कहीं न कहीं आपको इसका पून मिलना जरूर है